नमस्कार दोस्तों, क्या आप सोच सकते हैं कि कोई अस्पताल किसी मरीज को भर्ती करने से इनकार कर दे, दूसरे अस्पताल ले जाते वक्त मरीज की जान चली जाए और देश के स्वास्थ्य मंत्री तक को इस्तीफा देना पड़े? क्या आप सोच सकते हैं कि अस्पताल की लापरवाही से एक मरीज की जान जाने के बाद देश में इतना बवाल हो जाए कि स्वास्थ्य मंत्री को नैतिक आधार पर कुर्सी छोड़नी पड़े, वो भी तब जब उस स्वास्थ्य मंत्री ने कोविड काल में शानदार काम किया हो और पूरा देश उसकी तारीफ करता हो। भारत में आप ये भले ही नहीं सोच सकते, लेकिन छोटे से देश Portugal में ऐसा ही हुआ है। पहले ये वहां की एक खबर बताता हूं, फिर यहां का हाल, ताकि आप थोड़ी तुलना तो कर सकें कि एक जान की कीमत वहां क्या है और यहां क्या है। दरअसल हुआ यह है दोस्तों कि Portugal की राजधानी लिस्बन के सबसे बड़े अस्पताल में एक गर्भवती भारतीय महिला को मैटरनिटी वार्ड में भर्ती करने से यह कहकर इनकार किया कि वहां मैटरनिटी वार्ड में इमरजेंसी सेवाओं के लिए बेड उपलब्ध नहीं है। भारत की 34 वर्षीय वो महिला टूरिस्ट के तौर पर लिस्बन गई थी। तभी उन्हें मैटरनिटी पेन शुरू हुआ। अस्पताल में दाखिले की जरूरत महसूस हुई। लिस्बन के अस्पताल सेंटा मारिया ने जब उस गर्भवती महिला को भर्ती करने से इनकार किया तो उसे एम्बुलेंस से दूसरे अस्पताल में ले जाया जाने लगा। तभी रास्ते में तेज दर्द उठा और उस गर्भवती महिला को दिल का दौरा पड़ गया। उस महिला को तो नहीं बचाया जा सका, लेकिन कुछ खबरों के मुताबिक ऑपरेशन से उनके बच्चे को बचा लिया गया। लेकिन एक गर्भवती महिला की मौत के बाद Portugal जैसे छोटे से देश में इतना बवाल मच गया कि हर तरफ सरकार और स्वास्थ्य मंत्री की आलोचना होने लगी। कहा यह जाने लगा और कहा यह गया कि Portugal में सरकार ने डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ की कमी के चलते कुछ इमरजेंसी सेवाओं को अस्थायी तौर पर बंद कर दिया था, इसी वजह से इस महिला की मौत हुई। नतीजा यह हुआ कि Portugal के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर marta temido ने इस्तीफा दे दिया। 4 साल से स्वास्थ्य मंत्री के तौर पर काम कर रही marta temido ने न सिर्फ इस्तीफा दिया बल्कि अपनी नैतिक जिम्मेदारी भी कबूल की। डॉक्टर मार्टा ने कोविड में शानदार काम किया था, टीकाकरण को लेकर और अस्पताल में बेहतर मैनेजमेंट को लेकर। देश के लोग उनकी तारीफें करते नहीं अघाते थे, लेकिन एक मरीज की मौत, वो भी दूसरे देश की टूरिस्ट महिला की मौत ने उनके सारे काम पर पानी फेर दिया और उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। गौर कीजिएगा, एक अस्पताल ने एक मरीज को वापस लौटाया, मरीज की मौत हुई, देश के स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा हो गया। देश भले ही छोटा हो, लेकिन सरकार तो हर जगह, हर मुल्क में वैसे ही काम करता है। Portugal के पीएम एंटोनियो कोस्टा ने अपने स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा स्वीकार करते हुए कोविड के दौर में उनके बेहतरीन काम के लिए जमकर तारीफ की। अब जरा सोचिए, ऐसी कोई घटना अगर भारत में हुई होती तब क्या होता? जवाब सोचने की जिम्मेदारी इस बार मैं आप पर छोड़ता हूं। यह भी सोचिएगा कि जिस राज्य में ऐसी घटना हुई या जिस राज्य में ऐसी घटना हो वहां बीजेपी की सरकार हो तो क्या होता? ना कहीं कायदे से खबर चलेगी, ना असरदार ढंग से कोई सवाल पूछा जाएगा, ना मरीज की मौत पर कोई बवाल होगा। स्वास्थ्य मंत्री और सरकार का क्या कसूर? लोग यही कहेंगे, अस्पताल की लापरवाही, मरीज की मौत, इसमें स्वास्थ्य मंत्री क्या करेगा? किसी एक अस्पताल में एक मौत, दो मौत, 10 मौत भी हो जाए तो मंत्री क्या करेगा? क्यों मंत्री इस्तीफा देगा? ऐसा मंत्री खुद कहेंगे, उनके समर्थक कहेंगे, उनके ऊपर वाले कहेंगे, उन्हें बचाने वाले कहेंगे, उनकी पार्टी कहेगी और मीडिया, जैसा कि मैंने कहा, अगर बीजेपी शासित राज्य में हो तो मीडिया मौन साधेगा, सवाल भी पूछेगा, सिस्टम का नाम लेगा, सरकार का तो जिक्र नहीं करेगा। ऐसा क्यों कह रहा हूं? बीते कुछ सालों की कुछ तस्वीरें, कुछ हेडलाइन मेरे स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। Portugal की एक खबर आपको लग सकती है कि मामूली बात है, या Portugal की खबर मैं यहां क्यों कर रहा हूं। आज के कुछ अखबारों में पहले पन्ने पर, कहीं सिंगल कॉलम, कहीं डबल कॉलम, कहीं अंदर के पन्ने पर यह खबर दिखी। सुबह से इस खबर को पढ़कर मैं सोचने लगा, एक वो मुल्क है, एक ये मुल्क है। Twitter पर लिखा, कुछ लोगों ने कहा तुम्हें पता नहीं Portugal इतना छोटा पिद्दी सा देश है, तुम भारत से क्यों तुलना करो। सवाल ये नहीं है, सवाल उस मॉरलिटी का है, सवाल उस नैतिकता का है, सवाल उस जिम्मेदारी लेने का है। क्या वो जिम्मेदारी, उस तरह से जिम्मेदारी हमारे मुल्क में लोग लेते हैं एक नागरिक के तौर पर? क्या आप इतना विरोध करते हैं? क्या आपको इतना गुस्सा आता है? क्या आपको लगे मंत्री का इस्तीफा हो जाए? और क्या मंत्री को लगता है कि सरकारी अस्पताल में लापरवाही से जाने जा रही जिंदगियां जा रही है तो उन्हें इस्तीफा भी देना चाहिए? क्या इस्तीफा मांगा भी जाता है? ये क्यों कर रहा हूं? स्क्रीन पर आप हेडलाइंस देख रहे हैं, इसी तरह की हेडलाइंस अलग अलग अखबारों की मैंने स्क्रीन पर, मैं चाहता हूं कि इन हेडलाइन पर आप गौर करें अलग अलग वेबसाइट के हवाले से। जैसे एक हेडलाइन है किसी वेबसाइट की, खबर पुरानी है, 2 साल पहले की मान लीजिए, जून की। 13 घंटे तक 8 अस्पतालों के चक्कर लगाती रही, दर्द से तड़पती गर्भवती महिला, एम्बुलेंस में हो गई मौत। 13 घंटे तक 8 महीने की प्रेग्नेंट लेडी एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल तक दौड़ती रही और उसने दम तोड़ दिया। बच्चे की भी गर्भ में मौत हो गई। मामला दिल्ली से सटे नोएडा का है।
जिलाधिकारी साहब ने जांच के आदेश दिए थे, इस पर काफी बवाल हुआ था, तब भी बवाल हुआ। बवाल मतलब सोशल मीडिया पर, चैनलों पर तो ऐसे सवाल होते नहीं। ऐसी कुछ और सुर्खियां आपको दिखा रहा हूं, और ये इसलिए ताकि सोचिए कि क्या हम सरकारों को हम अकाउंटेबल मानते हैं। सरकार और मंत्री को आप थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, मोटी चमड़ी होती है उनकी, कई बार गैंडे से भी मोटी होती है, और क्यों होती है मैं बताऊंगा, मेरा अपना तजुर्बा भी है। इसी तरह से यह खबर, आखिर क्यों 13 घंटे अस्पतालों के चक्कर लगाती रही गर्भवती को किसी ने भर्ती नहीं किया, किसी वेबसाइट की खबर। और कुछ खबरें दिखा रहा हूं स्क्रीन पर आपको। इंसानियत शर्मसार, गर्भवती महिला को अस्पताल ने नहीं किया भर्ती, साड़ी का पर्दा बनाकर सड़क पर दिया बच्चे को जन्म। यह दिल्ली के एक अस्पताल में भर्ती करने से इनकार करने के बाद दर्द से कराहती महिला को सड़क पर बच्चे को जन्म देना पड़ा, उसकी सुर्खी है। केरला की भी खबर है। हर राज्य कहीं कोई एक दूसरे को इसमें पीछा छोड़ने में किसी को गुरेज नहीं है, हर जगह इसी तरह की स्थिति है। केरला अस्पतालों ने कथित तौर पर गर्भवती महिला को भर्ती करने से किया इनकार, जुड़वा शिशुओं की मौत केरला में है, जांच के आदेश सरकार ने दिए जो करती है। भोपाल एमपी हमीदिया में 3 अस्पतालों में भर्ती से इनकार के बाद गर्भवती महिला की मौत, भोपाल की खबर है। क्या इन खबरों पर कभी कुछ बवाल हुआ? ये वेबसाइट में मुझे नहीं पता कि अखबार में कैसे छपी थी और मुझे नहीं पता कि चैनलों पर कभी चली या नहीं। गोंडा में स्वास्थ्य कर्मियों की बड़ी लापरवाही, अस्पताल में घुसकर जंगली जानवर ने नवजात को बनाया निवाला, सो रहा प्रशासन, मुकदमा दर्ज। ये यूपी के गोंडा जिले की घटना है। जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है उसमें स्वास्थ्य कर्मियों की लापरवाही की खबर आई थी। अब सोचिए, ये मामला है अगस्त 2022 का, 28 अगस्त को खबर छपी है और आज हम मेरे ख्याल से 1 सितंबर है, शायद 3 दिन पहले की खबर है। अस्पताल में घुसकर जंगली जानवर ने नवजात को बनाया निवाला, कितनी बड़ी लापरवाही है सरकारी अस्पताल में। क्या हुआ इसमें? क्या आपने कोई स्वास्थ्य मंत्री का बयान देखा? नहीं देखा। यूपी गर्भवती महिला को 8 अस्पतालों से भर्ती से इनकार, जो मैंने आपको कहा वही। नोएडा एम्बुलेंस नहीं आई, नोएडा की खबर है, एम्बुलेंस नहीं आई तो टेम्पो से गर्भवती को अस्पताल पहुंचाया। और इस तरह की खबरें कई बार सोशल मीडिया में देखते हैं और ऐसे वीडियो कई बार हम देखते हैं कि साइकिल पर किसी मरीज को ले जा रहा है परिजन, पति, भाई, और मरीज की डेथ हो गई। अस्पताल में इनकार कर दिया भर्ती से, वो किसी ढंग से ठेले पे, रिक्शे पे या जैसे भी अपने मरीज को लेकर भटक रहा है, रास्ते में मौत हो गई। कोई ऐसे जो बांस का ऐसे कुछ बनाकर उसमें टोकरी रखकर टोकरी में मरीज को लेकर अस्पताल ले जा रहा है, कई किलोमीटर तक चल रहा है क्योंकि कोई एम्बुलेंस नहीं मिला या अस्पताल को फोन किया एम्बुलेंस नहीं मिली और उसके बाद ऐसी स्थिति में ले जाते हुए या मौत हो गई या बच गई मान लो। ऐसी खबरें वीडियो के साथ सोशल मीडिया में हम लगातार देखते हैं, लेकिन क्या कभी किसी स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा हुआ? नामुमकिन। अब इससे बड़ी खबर पे आते हैं। जब वहां इस्तीफा कोई नहीं देता है तो यहां क्यों देगा? उसका चश्मदीद मैं। मुजफ्फरपुर, जहां ChamkiBukhar से 2019 में मैं खुद गया था रिपोर्टिंग के लिए, शायद जुलाई अगस्त की बात है, जून जुलाई की, 200 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई थी एक ही जिले में और एक बड़े अस्पताल में, मेडिकल कॉलेज में 100 से ज्यादा बच्चों की मौत। वहां न स्टाफ पर्याप्त थे, न सुविधाएं थी या जो भी वजह थी। और उस मौत पर पटना से मुजफ्फरपुर की दूरी 75-80 किलोमीटर, स्वास्थ्य मंत्री को जाने में लगे कई सप्ताह। उनसे पहले मैं पहुंचा था। आप गूगल पर सर्च करेंगे आपको वीडियो दिखेगा, TV9 में मैं सलाहकार संपादक था। और उसके बाद उस अस्पताल में मौतों का सिलसिला ये रहा, आज 10 बच्चे, कल 5 बच्चे, परसों 10 बच्चे, और पटना से स्वास्थ्य मंत्री नहीं पहुंचे। बहुत जब मेरे जैसे लोगों ने बहुत चलाया चैनल पर, चूंकि मैंने चलाया था इसलिए मैं कह सकता हूं। उसके बाद हालांकि दिल्ली से बाद में कुछ एंकर्स भी वहां पहुंचे थे, और तब दिल्ली से केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री तब के हर्षवर्धन पहुंचे, पटना से Bihar के स्वास्थ्य मंत्री बीजेपी के तब के मंगल पांडे पहुंचे, Bihar से एक दो और मंत्री पहुंचे, दिल्ली से केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे जो Bihar के सांसद हैं वो पहुंचे, और 4 मंत्रियों की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी मुजफ्फरपुर मेडिकल कॉलेज में, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मैं था। उसमें एक मंत्री सो भी रहे थे बगल में बैठे प्रेस कॉन्फ्रेंस के बीच, और इतना कैजुअल अप्रोच था उन मौतों पर, और लीपापोती की ऐसी कोशिशें थी, दवा की किल्लत थी, जो दवा चाहिए वो दवा वहां नहीं मिल रही थी, और ऐसा डॉक्टर्स बता रहे थे, डॉक्टर्स की कमी थी, मरीज ज्यादा थे, उनके लिए जो डॉक्टर का डिप्यूटेशन होना चाहिए, तैनाती होनी चाहिए, नहीं थी, बेड नहीं थे, आकस्मिक सेवाओं के लिए कहीं और से डॉक्टर बुलाने चाहिए थे या मेडिकल स्टाफ बुलाए जाने चाहिए थे, वो नहीं थे। ये सब मैंने देखा और मैंने ये सारे सवाल स्वास्थ्य मंत्री, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन से और Bihar के स्वास्थ्य मंत्री से और केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे से पूछे थे। वो वीडियो उपलब्ध है यूट्यूब पर, मिलेगा तो छोटा समय लगा दूंगा। और एक तरह से तलखी भी हो गई क्योंकि मैं सीधा सवाल पूछ रहा था और उन्हें बदहजमी हो रही थी। लेकिन पटना से जो स्वास्थ्य मंत्री 75 किलोमीटर की दूरी तय करने में कई सप्ताह लगाता हो, उससे इस्तीफे की क्या उम्मीद करेंगे। और अभी मैं देख रहा हूं, इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से पहले मैंने गूगल सर्च किया तो देख रहा हूं कि ChamkiBukhar के मामले फिर आ रहे हैं, हर साल होते हैं। फिर दिख रहा है मुजफ्फरपुर में फिर ChamkiBukhar का कहर, मुजफ्फरपुर में 55 मामले, 3 मरीजों की मौत, 5 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए खतरा।
Bihar में फिर लौटा ChamkiBukhar, ये सब ताजा खबर है, ये मतलब अभी महीने दो महीने पहले की है, अप्रैल की खबर है। 2 बच्चों की मौत, सरकार ने अलर्ट जारी कर दिया और उस समय तो 200 मौत। तो एक जहां मौतों का जिन इलाकों में सिलसिला है, अस्पताल या मेडिकल फैसिलिटी नहीं है, और उसके बाद सरकार से सवाल पूछना तो दूर, सन्नाटा और चुप्पियां हैं। सवाल पूछेंगे भी तो कुछ बिगड़ता नहीं। ऐसी बहुत सारी घटनाओं की लंबी फेहरिस्त है, अगर मैं हर घटना बताने लगूं तो वीडियो ये अगले 25 मिनट तक मैं यही कहता रहूंगा। चूंकि Portugal की उस खबर ने मेरे भीतर एक ये सवाल पैदा किया कि भाई हमारे देश में इतना गुस्सा नहीं होता है लोगों में, या हमारे देश के नेताओं को ऐसा कभी लगता नहीं कि जिम्मेदारी कबूल करें। सुना था कभी कि लाल बहादुर शास्त्री ने एक ट्रेन हादसे के बाद रेल मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, सुना था हमने, ऐसे कुछ किस्से सुने, लेकिन वो दौर और था, ये दौर और है। हालांकि उस दौर में भी एक शास्त्री जी का नाम लेकर आप सैकड़ों राजनीतिज्ञों की तुलना नहीं कर सकते, क्योंकि मोटी चमड़ी के लोग हर दौर में हुए। तो बहरहाल इस वीडियो का मकसद सिर्फ इतना था दोस्तों, Portugal में जो हुआ और भारतीय महिला थी, गौर करने की ये बात है जिनकी मौत हुई। स्वास्थ्य मंत्री ने इस्तीफा दिया, खुद दिया, नैतिक आधार पर दिया, दबाव पर दिया। बड़ा सवाल, Portugal के नागरिकों ने उसे मुद्दा बनाया। क्या हम एक नागरिक के तौर पर हम नेताओं की, सरकारों की, सिस्टम की अकाउंटेबिलिटी मानते हैं? क्या हम सरकारों की जिम्मेदारी तय करते हैं? और क्या हम जिम्मेदारी तय करते हुए इतना दबाव बनाने में कामयाब होते हैं कि आपको स्टेप डाउन करना पड़ेगा अगर आपने स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं सुधारी? नहीं करते, क्योंकि हमारी आंखों पर समर्थन, भक्ति, अंधभक्ति की पट्टी ऐसी चढ़ी है कि सात खून भी माफ करते हैं। कोविड काल में देश में क्या हुआ? कोविड काल में देश में ऑक्सीजन की कमी से इतनी मौतें हुई, अस्पताल के बाहर, अस्पताल ले जाते हुए, अस्पताल के वार्ड में ऑक्सीजन की कमी से मौतों की लंबी लिस्ट है जिस पर लीपा पोती करने की कोशिश है हर सरकार ने की। यूपी में जितनी मौतें हुई, गंगा के किनारे लाशों की तस्वीरें विदेशी अखबारों में भी छपी, लेकिन कहा गया ये तो परंपरा है। और उसके बाद जो देश के प्रधान सेवक प्रधानमंत्री हैं उनकी चुप्पी रही कई सप्ताह तक। जब वैसी मौतों पर जहां सिस्टम को सचेत होकर चाक चौबंद इंतजाम करने थे, चाहे गुजरात हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे Bihar हो, चाहे यूपी हो, तो इंतजाम नहीं थे। लोग किलसते हुए, तड़पते हुए, कराहते हुए मर गए। उसमें कई बीजेपी के नेताओं के परिवार वाले भी थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? क्या किसी को लगा कि अकाउंटेबिलिटी तय होनी चाहिए? नहीं।
और इसके लिए यह नहीं कह सकते कि सिर्फ सरकारें जिम्मेदार हैं, इसके लिए हम और आप जिम्मेदार हैं, क्योंकि हम और आप अकाउंटेबिलिटी नहीं तय करते। हम और आप ये नहीं तय करते हैं कि आपकी वजह से यह व्यवस्था है, आपकी वजह से ऑक्सीजन की कमी थी, आपकी वजह से अस्पतालों में डॉक्टर की कमी थी, आपकी वजह से बेड की कमी थी, आपने पर्याप्त चाक चौबंद इंतजाम नहीं किए, इसकी जिम्मेदारी आपकी। और जिम्मेदारी कैसे तय करेंगे आप जानते हैं। और तय करने के बाद जब सरकार को लगेगा कि जनता जिम्मेदारी तय करके कोई फैसला कर सकती है, तो सरकारें डरती हैं और सचेत होती हैं। लेकिन यहां तो हम जानते हैं। बहरहाल Portugal के बहाने को सवाल आप पर छोड़े जाता हूं। इसके तर्क बहुत लोग ढूंढ लेंगे कि Portugal में ऐसा हुआ तो इसलिए हुआ, Portugal में ऐसा हुआ तो इसलिए हुआ। जो तर्क मेरे Twitter पर नीचे टाइमलाइन में लोग दे रहे होंगे, वो तर्क कुतर्क अपनी जगह, दिल और दिमाग से सोचिएगा। जो मैंने सवाल खड़े किए उस सवाल का जवाब मन में सोचिएगा। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं। और जैसा कि मैंने बार बार अपील की है कि मैंने शॉर्ट फॉर्म के लिए एक नया चैनल शुरू किया है यूट्यूब, Ajit Anjum शॉर्ट्स। मौका मिले और चाहें तो उस चैनल को देखें भी और सब्सक्राइब करें, और इस चैनल को तो आप करिए, सब्सक्राइब भी करिए, बगल में एक बेल आइकन है उसको भी दबाइए। नमस्कार।